नमेश्यार दोसों आप शभी का बहुत बहुत श्रगते दोसों के अशिय है आप शभी उमीद करते हैं कि बगवान भुलिनाथ के शिरभाशी आप शभी बहुत अच्छे होंगे जया दोसों हम आप श७ी के लिए बहुत बड़ी खुशकबरी लेकर आए हैं हम आप शुबी को बता दे कि जिसके लिए आपकी आँखें तरश गई थी कि यहाँ चीज हमें कब मिलेगा दोस्वों वहाँ चीज अब आपको मिलने वाले हैं जी दोसों बगवान भुलिनात का अश्रवाद एशा है कि आपके जुनकाल में आने वाले दो दुनों के अंदर पूरा जीवन आपका बदनने वाले हैं जी दोसों हम आप श्रवी को बता दें कि जब भी इश्वर अपने वक्त के जुनकाल में चमतकार करते हैं तो दोसों उनके जुनकाल की शारी बातों को देखते हैं कि वह व्यक्ति कौन से कारे किये हैं, कौन से कारे उनके लिए शही था और कौन से कारे उनके लिए गलत था और दोस्तों पिछले कई शमयों से आप पने जुनकार में लगतार महनत पर महनत, यकीन पर यकीन और भगवान पर बिश्वास कर दे रहें तो दोस्तों आपको भगवान केसे ये कुशी नहीं देते भगवान भी यह चीज देने के लिए बेकरार हो रहे थे लेकिन दोस्तों वो कहते हैं कि भगवान हर कार्यों को श्रमे पर ही देते हैं बहले ही आपको लगता होगा कि यह चीज जिसके लिए मेहनत कर रहे हमें नहीं मिलेगा लेकिन दोस्तों आने वाली दो दुनों के अंदर बगवान आपके शबर का आपके इंतिहां का फल देने वाले ही तो दोस्तों इसे में आप वीडियो को बिल्कुल ही मिशना करें और श आपको कौन-कौन शी बड़ी कुशकबरी मिलने वाली है शादे साथ दोस्तों आने वाली दो दुनों के अंदर आपको कौन से विश्येस बातों का ध्यान रखना होगा जिया दोस्तों आने वाली दो दुनों में आप कौन से इसा कारे करेंगे ताकि भगवान भुलिनात और मालक्षमी आप शेप परसन हो सके और श्राइद दोस्तों वीडियो के अंत में हम आपको उश्वाइक उपाएक इश्वा मंतर बताने वाले हैं जो कि दोस्तों इन दो दों के लिए बहुत ज़्यादा जरूरी है तो दोस्तों वीडियो को शुरू से लेकर अंतर तक अव खत्मोंगी और जुनकाल में आपको खुश्यां मिलना प्रार्म हो जाएंगी तो दोस्तों वीडियो को लाइक जरू करते हैं दोस्तों आप शुभी को बता दे कि इस धर्दी पर कोई इंसान नहीं है जो कि यह चीज नहीं चाहता हो कि उनके जुनकाल में पेशा नाए कि उनके जुनकाल में खुश्यां नाए और उनके घर प्रवार में शुख शांती नाए जे दोस्तों बेशोक्षी बाते हर इंसान यह चाहता है कि उनके जुनकाल में उतना धन हो ताकि वह अपने जुनकाल में जो भी चीजे हैं उन्हें खरिश की जो भी उनके जुनकाल की प्र्याब्ट मात्रा में धन है उन्हें वह अरिजित कर्शे की हर कोई चाहता कि उनका किशमत का धनुने प्र्याब्थ हो जाए लेकि दोस्व तो हर इंशान शही कारी को नहीं कर पाते हैं, कुछ लोग रास्तों से भठक जाते हैं, कुछ लोग किसी के बहकावी में आ जाते हैं, गलत लोग के शलाह ले लेते हैं, जिनसे उनको परिश्यानियों का श्रामना करना होता है, और शही समय में उनका सभी कारी नहीं बन पाता है तो दोस्तों इसे में आप कौन शी गलती करते हैं आप कौन शी बातों का ध्यान नहीं रखते हैं जिए दोस्तों हम आप शीव को बिता दे कि आपकी जुनकी शबसे बड़ी कमजोरी है कि तुरंद ही किसी के उपर विश्वास कर लेना जिए दोस्तों जुज लोगों पर हैपको विश्वास नहीं पर करना होता हुए आप एसे लोगों पर तुरंद ही कर लेते हैं ॥े दोस्तों आपने जुनकाल में आज ही आपर इस गलती को छोड़ें कि На जान बोजई जिन बिन शमझे किसी को पर तुरंद विश्वास ना करें विश्गन दोस्तों आप आपको जुनकाल के दूसरों का है कोई अच्छा कार्य हो रहा हो तो दोसदों आपकी मन में कहीं जरुरा इस चीज पर ज्यादा पेश मिलेंगे हम वहाँ पर ज्यादा पैशा कमा शक्ते हैं तो दोस्व भूल शे भी आपको इस शब गलती नहीं करनी है कि दोस्व भगवान आपको जो दे रहा है वो आपके लिए कम नहीं है बहले ही आपको अभी वक्त कम लग रहा हो लेकि दोस्व आने वाले शुमे में वो आपके लिए शब से बड़ा मिसाल सावित होगा जिया दोस्व दोस्व इन बातों का भी आप ध्यान रखें इस गुपान दोस्व तिसरा जो बात आती है जो आप हर रोज कर देते हैं आप चाहते हैं कि आप इस कारे को नहीं करें तो दोस्तों फिर भी आप कर देते हैं दोस्तों आप शुगू बता दे कि मन को आशान्द करना मन में आप हमेशा लगतार सूचते रहते हैं कि यह कार हमारा नहीं बन रहा है अब तो हम कुछ करहीने पाएंगे जुनकाल हमारा पूरी तरह बरवाद होने वाले हैं हम इन्हें नहीं बचा पाएंगे तो दोस्तों आप शुभी को बता दे कि यह शुब करने से आपके जुनकाल कभी आगे नहीं बढ़ेगा इन पर भी आपको ध्यान देना होगा कि दोस्तों जब भी जल गंदा हो जाता है तो उसे हिलाते नहीं है बलकि उन्हें शांत चुड़ देते हैं गंदगी अपने आप नीचे बैठ जाती है इसी परका दोस्तों जीवन में भी प्रेशनी आने पर बेचेन होने के बज़ाए शांत रहकर पिजार करें दोस्तों आपको हल जरूर मिलेगा यह दोस्तों क्या दोस्तों हम सही बता रहे हैं यह बात सच है तो दोस्तों कमेंट करके हमें जरूर बताईएगा तो आई दोस्तों से गुपरांद बात करते हैं दो दूनों के अंतर आपको कौन-कौन शी बड़ी खुश्कबरी मिलने वाली है आपका लवलाइब स्वास केरियर और धन के सदे में कौन-कौन-शी बड़े शुधार होने वाले हैं शाद दोस्तों कौन शी विश्य शादुनी आपको रखनी चाहिए इन बातों के बारे में विश्टेस बात करेंगे शाथ ही एक एसी उपाय के बारे में बात करेंगे जो कि दोस्व इन दिनों के लिए बहुत बड़ा वर्दान होगा तो दोस्व पूरी वीडियो अंदर तक आप ध्यान से देखेगा जें दोस्व तो अई दोस्व बात करते हैं पूरे विस्तार शे दोस्व आपका सोच समझकर निले लेना और खोसिश करके अधिकतर काम श्वेंगी निप्टाना आपको अवश ही अपने कारियों में शफल करेगा कोई रुका हुआ पेशा टुकुडों में मिलेगा प्रन्तु इससे आपकी आर्थे की जथी कुछ बहतर ही हो जाएंगी इ कभी-कभी किसी विश्यक पर गहराई से जानने की आवश्यक्ता होगी दोस्व आपको बता दें अगर आप कभी-कभी किसी विश्यक को गहराई से जानने की आपकी एक्छावी आपको अपने विश्यस लक्षों से भटका सकती है तो दोस्वें यश में आपको इन सब के लिए आपकी कोशिज में जारे रहेंगी और इनकी वज़ेश किसी बड़ी श्मस्या का श्रमाधान भी यह में आपको प्राप्त हो सकता है दोस्तों यह में आप पर बने हुए करजिय को दूर करने की आपकी कोशिज जल्द है श्वफलता में बदलने वाली है इसको प्रा श्वफल आप कर पाएंगे दोस्तों किसी वरिष व्यक्ति की मदद भी यह में आपके लिए बहुत दी वो तम शाप्त होगा इसको प्राप दोस्तों यह में ध्यान रखें कि बच्चे का अपनी पढ़ाई शेयर ध्यान भटक रहा है मरनजन के साथ-साथ उनकी पढ़ाई पर भी एक गरता रखना जरू होगा दोसनों यह में अपने गुश्य पर काबू रखें तता गेर काननी काणियों में ना होलजें यह आपके लिए बैतर होँगे और इसको प्राप दोस्तों यह जिस मूहूंगे दोस्तों आपको बदा दें कि आपके लिए मिला जूला यह शयोग मिलेगा इसको प्राम दोस्ते याश्म में आपके लिए जो समयोंगे दोस्तों आपको बता दें कि आपके महनत और आत्मिश्वास की वज़े से सभलता आपके नईदिक आएंगी हर बात को गहराई से समझना आपका विसेश गुन रहेगा आएके उचित मारक भी आने किये हैं वह आपके लिए फाइदे बंद रहेगी बीमा या फिर निवे शमबंदी कारियों के लिए जो समय है अनुकुल समय होगा घर में किशी पीरे शमबंदी का आगमन भी हो शकता है दोस्तों आपसी मेल मिलाप आपको यश्मे खूशी देने वाले इसको प्राहत आतें जिसका अशर आपके श्वास पर भी पढ़ेगा तो दोस्तों इनको लेकर यह मैं आपको सचेत रहना चाहिए इसको प्राहत दोस्तों आपके लिए सुन्होंगी दोस्तों आपको बदा दें कि सहत की तरफ ध्यान देने कि आपको आशकता होंगी काम की बातें के वज और तो भी याश्य में आपको पढ़ सकती है करवी लोगों से खुलकर मदद मंगने की आवश्रक्ता होंगी इसको प्रहां दोस्तों याश्य में आपकी केरेर के लिए जो समय होंगे आपको बता दे कारेस्तों पर किसी प्रकार का महत्पूर निल्य आपको नहीं लेना चाहि दोस्तों करमचारियों के गत्युदियों में शम्मदित परिशानी खड़ी हो सकती है प्रहां दोस्तों तनाव लेने के बजाए शमयदारी शे हल निकालना आपके लिए ज्यादा उचित होगा तो इन पर ध्यान दे इनसे दोस्तों आप शमस्या का हल भी निकाल पाएंगे इसको परांदों से यश में अगर आपकी लव लाइप को लेकर बात करें अर्थात आपके पारिविलिक जोन की तो दोस्तों यश में जिवन साथी के शाथ सम्मन आपका मधूर बना रहेगा तथा घर परिवार की जरुतों पर भी आपको ध्यान देना आपके यश में पर दाधन रहने की आवश्रक्ता होंगी तो अवर बात करते हैं एक उपाय की भारम जिनिगशनी आप इन. जो जमिन को दाने हाँ से छूकर अपने माथे फर अवश लगाए और अपने इश्ट देव का ध्यान करें इसे दोस्वों भागे मजबुद होगा और इश्ट देव के अशिरबात से कारेचितर में हमेशा आपको शुपल्दा मिलेगी दोस्वों कारी बढ़ा हो या फिर चो जब रही धन्यवाद